Hello my dear viewers, welcome back to my MD Mantra YouTube channel. Dear viewers, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं difference between brand name drugs and generic drugs. मतलब कि आज की वीडियो में हम brand name drugs और generic drugs के बारे में जानने वाले हैं कि ये होती क्या हैं और इनके बीच में बेसिकली डिफरेंस क्या होता है। जनरली होता क्या है कि brand name और generic drugs के बीच में लोगों को आ, बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं, बहुत सारी कन्फ्यूजन रहती हैं। तो आज की वीडियो में हम यही सॉल्व करने वाले हैं कि जब भी हम दवा लेने जाते हैं तो वहाँ पे हम सोचते हैं, कई बार हमारे हम ये वर्ड सुनते भी हैं brand name drugs और generic drugs, लेकिन होता क्या है कि हम generic drugs को लेने में, ख़रीदने में बहुत हिचकिचाते हैं, डरते हैं कि पता नहीं फ़ायदा करेगा कि नहीं करेगा। ऐसे बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन हैं। तो आज के वीडियो में हम यही सॉल्व करने वाले हैं कि brand name drugs में और generic drugs में डिफरेंस क्या होता है। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए हम सारी क्वेरीज को सॉल्व करेंगे। स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को, ठीक है ना। तो बेसिकली जो हमें डिफरेंस पता होता है कि brand name और generic drugs में कि जो हमारी ब्रांडेड होती हैं, brand name medicine drugs होती हैं, वो महंगी होती हैं। आप स्लाइड में देख सकते हैं कि सेम ही मेडिसिन सेम ही है। तो अगर वो ब्रांडेड नेम है, ब्रांडेड ड्रग है, तो उसका प्राइस क्या है आप देख सकते हैं एट्टी फाइव रुपीज़ है, मतलब हाई कॉस्ट है। वहीं दूसरी तरफ generic medicine है, सेम वही दवा है लेकिन वो जेनरिक है, तो वो उसका क्या प्राइस है ट्वेंटी फाइव है। हाँ बिल्कुल सेम होता है, कुछ ऐसे ही होता है, सेम ही एपीआई रहेगा, सेम ही एक्टिव इंग्रेडिएंट रहेगा, लेकिन अगर वो ब्रांडेड मेडिसिन है, ब्रांडेड नाम से आ रही है, तो वो प-, ऐसे ही महंगी मिलेगी, और जेनरिक जो होंगी सेम ही मेडिसिन रहेगा, लेकिन अगर वो जेनरिक है तो सस्ती रहेगी। लेकिन आज हम डीप में इसके बारे में डिस्कस करने वाले वीडियो में कि क्या और बहुत सारे क्या हमारे डिफरेंस होते हैं, ठीक है ना। तो जैसा कि आप स्लाइड में देख पा रहे होंगे कि इसमें तीन कॉलम मैंने बना रखा है, एक generic drugs का, दूसरा फीचर्स का और तीसरा brand name drugs का। तो मतलब हम वन बाई वन करके हम डिस्कस करते जाएंगे कि कौन सा जो भी इनके फीचर्स होते हैं मेडिसिन का, उनमें क्या अंतर होता है जेनरिक ड्रग के फीचर में और क्या ड्रग होता है brand name ड्रग के फीचर में। आ रही बात समझ में? तो हम वन बाई वन करके हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला हमारा फीचर है पेटेंट्स। तो इसमें जो हमारी जेनरिक ड्रग होती हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि इनका जो पेटेंट होता है नहीं होता, ये ऑफ पेटेंट होती हैं, ठीक है ना। क्या होती हैं ये? ऑफ पेटेंट होती हैं। वहीं दूसरी तरफ हमारी जो brand name ड्रग हैं वो पेटेंट प्रोटेक्टेड होती हैं। मतलब पेटेंट प्रोटेक्टेड और ऑफ पेटेंट का मतलब क्या है? पेटेंट प्रोटेक्टेड मतलब अगर कोई भी ड्रग है हमारी, कोई भी मेडिसिन है, अगर पेटेंट प्रोटेक्टेड है तो वो केवल एक पार्टिकुलर कंपनी ही उसको बना सकती है। आई बात समझ में? वहीं दूसरी तरफ अगर generic drugs है वो, तो कोई भी अगर हमारी ड्रग है तो अगर वो जेनरिक आ रही है तो वो कोई भी कंपनी उसको बना सकती है।
ठीक है ना, ये क्लियर हुआ। दूसरा है, दूसरा फीचर है ट्रेड नेम, मतलब कि किस नाम से वो मार्केट में आती है, किस नाम से वो बिकती है। तो हमारी जो जो जेनरिक ड्रग है पहले उसमें देखते हैं। तो इसमें मैंने लिखा है marketed under the generic name of drugs. इसका क्या मतलब है कि जो हमारी जेनरिक ड्रग आती हैं वो क्या होती हैं, जेनरिक नेम से आती हैं। जेनरिक नेम मीन्स कि जैसे कि हमारी एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट एपीआई जो है पैरासीटामॉल है या फिर सिफिक्सिम ही है, तो उस दवा पे लिखा भी यही रहेगा सिफिक्सिम टैबलेट, ठीक है ना, क्योंकि वो उसके जेनरिक नेम से ही आएगा। मतलब जो उसका साल्ट नेम है उस साल्ट नेम, उसका साल्ट नेम ही उस पर लिखा रहेगा केवल और केवल। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं brand name drugs में, इसमें लिखा है marketed under a unique proprietary name given by the company. मतलब कि जो हमारी brand name ड्रग होंगी वो क्या होंगी, एक उसका पार्टिकुलर यूनिक नेम होगा, प्रोप्राइटरी नेम होगा कि उसी के थ्रू आएंगी। अब इसको हम क्लियर में समझने के लिए हम और डीप में जाते हैं। जैसे हमारा अगर हम एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल लें चाय पत्ती, ठीक है ना, तो अगर वही चाय पत्ती है अगर जेनरिक नेम से बिकनी है तो वो केवल चाय पत्ती नाम से बिकेगी, उस पर लिखा रहेगा कि हाँ ये चाय पत्ती है, ठीक है ना। अगर वहीं हम बात करें brand name, अगर चाय पत्ती का एग्जाम्पल लें हम, तो वो उस पर क्या लिखा रहेगा, जैसे ताज लिखा रहता है, तो ताज क्या है, एक ब्रांड है, एक तरीके का क्या है, ब्रांड है। और भी अलग अलग तरीके की क्या रहें आती हैं, चाय पत्ती आती हैं, तो अगर वो brand name से आती हैं तो उनके ऊपर उनका ब्रांड लिखा रहेगा। अगर वो जेनरिक नेम से आती हैं तो केवल उनका साल्ट नेम लिखा रहेगा कि हाँ वो केवल चाय पत्ती है तो केवल चाय पत्ती है। आई बात समझ में? तो ऐसे ही हमारी मेडिसिन्स में होता है, अगर जेनरिक हैं तो जेनरिक वाली का केवल उसका साल्ट नेम लिखा रहेगा, अगर वो ब्रांडेड हैं तो उसका एक अपना पार्टिकुलर यूनिक नेम लिखा रहेगा, ठीक है ना, क्लियर हुआ। इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट फीचर है हमारा मैन्युफैक्चर्ड बाई, मतलब कि ये किसकी किसके द्वारा मैन्युफैक्चर की जा सकती हैं। तो जैसा कि generic drugs में लिखा है manufactured by several pharmaceutical companies after patents expiration of the relevant brand name drugs. मतलब कि जो generic drugs होती हैं किसके द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती हैं। थर्ड पॉइंट जेनरिक में मैंने लिखा है कि ये बहुत सारी फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती हैं। कब की जाती हैं? जब किसी भी ड्रग का brand name ड्रग का क्या हो जाता है, पेटेंट एक्सपायर हो जाता है। मतलब कि जेनरिक ड्रग हमारी कब मैन्युफैक्चर की जा रही हैं, कोई भी कंपनी उसको मैन्युफैक्चर कर रही है, लेकिन कब कर सकती है, जब उस पार्टिकुलर मेडिसिन का पेटेंट क्या हो जा रहा है, एक्सपायर हो जा रहा है, तभी उसकी कंपनियाँ उसको प्रोड्यूस कर पा रही हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर हम देखें brand name drugs का, तो वो किसके द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती हैं, इसमें आप लेफ्ट राइट साइड में देखिएगा, स्लाइड के राइट साइड में आप देख सकते हैं कि ब्रांडेड नेम जो ड्रग्स हैं वो किसके द्वारा मैन्युफैक्चर की जा रही हैं, developed and manufactured by an innovator company. मतलब कि brand name drugs किसके द्वारा डेवलप की जा रही हैं, मैन्युफैक्चर की जा रही हैं, ये उसी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाएंगी, उसी के द्वारा डेवलप की जाएंगी जिसके पास इसका पार्टिकुलर क्या होगा, पेटेंट होगा, ठीक है ना। अब पेटेंट के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो पेटेंट क्या होता है, एक तरीके का ये सिस्टम होता है, एक तरीके की लाइसेंसिंग होती है जिससे कि उसको कोई दूसरी कंपनी ना प्रोड्यूस कर पाए। तो उसके लिए हमें क्या कराना पड़ता है, पेटेंट कराना पड़ता है। कोई भी मेडिसिन है, कोई भी ड्रग है तो उसका हम पेटेंट करवाते हैं। ये पेटेंट कोई भी दवा होती है उसका 20 साल के लिए होता है। तो उस पार्टिकुलर 20 साल के दौरान जो कंपनी उसको पेटेंट अपने नाम पे करवाती है केवल उसी को वही उसको मैन्युफैक्चर कर सकती है। और वही जब पेटेंट एक्सपायर हो जाता है तो वो अलग-अलग कंपनियां उसको मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट कर देती हैं, ठीक है ना। क्लियर हुआ कि ये मैन्युफैक्चरिंग में क्या डिफरेंस होता है generic drugs और brand name drugs में। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं animal and clinical study. Fourth feature है हमारा एनिमल एंड क्लिनिकल स्टडी का, मतलब कि किन के लिए animal and clinical study required होता है, किन के लिए नहीं रिक्वायर्ड होता है। तो generic drugs में आप देख रहे होंगे इसमें लिखा है not required to perform, मतलब generic drugs में हमारा ये रिक्वायर्ड नहीं होता है कि animal and clinical study perform की जाए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ brand name में लिखा है एसेंशियल टू परफॉर्म, मतलब brand name drugs के लिए परफॉर्म करने के लिए ये एसेंशियल होता है, ठीक है ना। तो अभी हम डिस्कस करेंगे कि इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है। हम नेक्स्ट ही पॉइंट पे आते हैं तो अब हम क्लियर, अ, डिस्कस कर देंगे कि इसका इम्पैक्ट आने वाली ड्रग पे क्या पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट फीचर है हमारा प्राइस। क्या है? प्राइस। तो generic drugs में मैंने पहले ही बताया है कि generic drugs क्या होती हैं, चीपर होती हैं, मतलब सस्ती होती हैं। और वहीं दूसरी तरफ brand name drugs में लिखा है कॉस्टली देन generic drugs, मतलब कि कॉस्टली होती हैं as comparison to generic drugs. अब दिमाग में आ रहा होगा आप लोगों के कि ये generic drugs हमारी चीप क्यों होती हैं और brand name drugs हमारी महंगी क्यों होती हैं। ये हमेशा दिमाग में हमारा आता रहता है कि भाई जब हम कहते हैं कि इसमें एपीआई भी सेम है, दोनों में एक, एक ही एक्टिव इंग्रेडिएंट है, तो इसका प्राइस ज़्यादा है, इसका प्राइस कम है, ऐसा क्यों है? तो आप अभी तीसरे और चौथे पॉइंट से कुछ समझ में आया होगा आपको।
चलिए डीप में डिस्कस करते हैं। जैसा मैंने कि बताया कि जो हमारी generic drugs हैं उनको एनिमल एंड क्लिनिकल स्टडी उनकी क्या होती है, रिक्वायर्ड नहीं होती है, और वहीं दूसरी तरफ brand name drugs की रिक्वायर्ड होती है। तो आपको पता होगा कि जब ये हम स्टडी परफॉर्म करेंगे brand name drugs, जैसे brand name drugs बना रहे हैं तो उनके लिए एनिमल एंड क्लिनिकल स्टडी क्या होती है, हमारी रिक्वायर्ड होती है। तो इनके लिए भी ये स्टडी परफॉर्म करने में भी बहुत सारा पैसा क्या होता है, हमारा खर्चा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे ब्रांडेड नेम जो ड्रग्स बना रहे हैं उनको एनिमल एंड क्लिनिकल स्टडी पे भी पैसा खर्चा करना पड़ रहा है। तो जाहिर सी बात है कि अब brand name drugs का कॉस्ट ज़्यादा होगा कि नहीं होगा। एक तो रीज़न इसका ये हो गया। दूसरा रीज़न तीसरे पॉइंट में मैंने डिस्कस किया था कि मैन्युफैक्चर्ड बाई, मतलब कि इनोवेटर कंपनी। मैंने बताने का मतलब यही है कि जो ये brand name drugs होती हैं उनको पेटेंट कराना पड़ता है, पेटेंट प्रोटेक्टेड होती हैं, तो पेटेंट कराने में भी काफ़ी कॉस्ट खर्चा होता है, ठीक है ना। तो branded name drugs का हमारा पेटेंट भी करवाना पड़ रहा है तो उसमें भी पैसा खर्चा हो रहा है। तो एक रीज़न ये भी बन जाता है कि brand name drugs का कॉस्ट बढ़ जाए। वहीं दूसरी तरफ generic drugs का ना ही animal and clinical study perform करना रिक्वायर्ड है और क्या कहते हैं, ना ही इनका पेटेंट कराने में कोई पैसा जा रहा है। तो इसी यही इसका दो मेन रीज़न हुआ कि जो हमारी generic drugs हैं वो सस्ती हैं और brand name drugs जो हैं हमारी महंगी हैं। इसके बाद आते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट फीचर है हमारा अपीयरेंस, मतलब कि ड्रग्स का अपीयरेंस क्या होता है, मतलब देखने में कैसे लगती हैं, कलर क्या होता है, शेप क्या होता है, साइज क्या होता है। तो हम generic drugs में देखते हैं, इसमें लिखा है look different from relevant from brand name drugs, मतलब कि जो हमारी generic drugs होती हैं भले ही उसका साल्ट नेम वही रहे, मतलब कि साल्ट नेम की भले ही उसका एक्टिव इंग्रेडिएंट पैरासीटामॉल दोनों में रहे, जेनरिक भी पैरासीटामॉल है, brand name भी पैरासीटामॉल है, लेकिन जो जेनरिक पैरासीटामॉल आएगा उसका क्या रहेगा, लुक क्या रहेगा, डिफरेंट रहेगा as comparison to brand name, relevant brand name drugs से। मतलब कि हो सकता है कि जो हमारा पेटेंटेड brand name paracetamol आता है उसका दूसरा कलर हो और जो हमारा जेनरिक का पैरासीटामॉल आता है उसका दूसरा कलर हो, ठीक है ना। दूसरी तरफ हमने अपीयरेंस में brand name में लिखा है कि unique look as design during product development, मतलब कि जो हमारा brand name paracetamol आएगा उसका एक अपना अलग ही यूनिक ही आइडेंटिटी होगी, उसका एक अलग ही कलर होगा, उस कलर का ये क्या कहते हैं ब्रांड, brand name जिस कलर में है उस कलर का ये generic drugs नहीं बनाते हैं। तो क्लियर हुआ, अपीयरेंस में भी डिफरेंस होता है, brand name और generic drugs के कलर में भी क्या होता है, डिफरेंस होता है। नेक्स्ट फीचर है हमारा नेम वेरिएशन, ठीक है ना, क्या है नेम वेरिएशन।
नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करने वाले हैं इसका नेम वेरिएशन। तो नेम वेरिएशन में generic drugs में मैंने लिखा है कि same generic drug name in any country, मतलब कि जो जेनरिक नेम की ड्रग्स आती हैं वो सभी कंट्री में एक ही नाम से आती हैं। जैसे कि हमारा पैरासीटामॉल है, एपीआई है, तो वो पैरासीटामॉल अगर जेनरिक में आ रहा है तो वो हर जगह उसी नाम से बिकेगा। पैरासीटामॉल यहाँ इंडिया में भी, पाकिस्तान में भी, चाइना में भी, हर एक कंट्री में जेनरिक नेम अगर पैरासीटामॉल पैरासीटामॉल नाम से आ रहा है तो उसी नेम से बिकेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ नेम वेरिएशन में हम brand name में देखते हैं सेम और different brand names in different countries, मतलब कि क्या होता है, सेम या फिर डिफरेंट brand name अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग हो सकता है, या फिर एक ही कंट्री में एक ही ड्रग का अलग अलग नेम हो सकता है, ठीक है ना। तो ये डिफरेंस होता है हमारे generic drugs में और ब्रांडेड नेम ड्रग्स में, कि मतलब कि वही नाम से generic drugs हर एक कंट्री में बिकेगा, लेकिन ये क्या है, ब्रांडेड, ब्रांडेड है अगर तो वो अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग नाम से बिकेगा। उसके बाद है एक्सीपिएंट्स। एक्सीपिएंट्स में मैंने लिखा है generic drugs में सेम और अल्टरेड बट एक्सेप्टेबल एक्सीपिएंट्स, और वहीं दूसरी तरफ brand name drugs में मैंने एक्सीपिएंट में लिखा है यूजेज एक्सेप्टेबल एक्सीपिएंट। अब एक्सीपिएंट जो है हमने अपने प्रीवियस अपलोडेड वीडियोस में डिस्कस किया है कि एक्सीपिएंट क्या होते हैं हमारे। एक्सीपिएंट सिंपल भाषा में आ, कहें तो एक ऐसे सबस्टांस होते हैं जिनका कोई भी बेनिफिशियल या फिर थेरेपेटिक एक्शन नहीं होता है, लेकिन किसी भी दवा में, किसी भी टैबलेट, किसी भी कैप्सूल में उसको bulkiness, colour, odour, taste, shape provide करने के लिए क्या किए जाते हैं, यूज किए जाते हैं। उनका खुद का कोई भी इफेक्ट नहीं होता। सिंपल भाषा में जैसे हम समझें तो जैसे हम पालक पनीर या फिर मटर पनीर बनाते हैं तो वो तो हमारा क्या हो जाता है, एपीआई, एक्टिव इंग्रेडिएंट हो जाता है। लेकिन अगर उसमें अल-, और अलग-अलग चीज़ें देखें, मसाले मिलाते हैं, ऑयल्स मिलाते हैं, साल्ट मिलाते हैं, तो वो क्या हो गए, इसके एक्सीपिएंट्स हो गए, ठीक है ना। तो ऐसे ही मेडिसिन्स में उसको पार्टिकुलर एक शेप प्रोवाइड कराने के लिए, कलर प्रोवाइड कराने के लिए, ऑर्डर, टेस्ट प्रोवाइड कराने के लिए बहुत तरीके के सबस्टांस यूज किए जाते हैं, उन्हें क्या बोला जाता है, एक्सीपिएंट्स, ठीक है ना। तो हमारा क्या होता है कि सेम या फिर अलग-अलग तरीके के हमारे एक्सीपिएंट जो कि एक्सेप्टेबल हैं उनको हम यूज कर सकते हैं। और दूसरी तरफ है brand name में कि यूजेज एक्सेप्टेबल एक्सीपिएंट, मतलब कि जो एक्सेप्टेबल एक्सीपिएंट्स होते हैं वही केवल इसमें यूज किए जा सकते हैं। तो हमारा अगर जनरली बेसिकली हम डिफरेंस अगर इसके एक्सीपिएंट में समझें generic drugs में और brand name में, तो इसमें क्वालिटी ऑफ the excipient दोनों में वेरी करता है। हो सकता है कि जो generic drugs हमारी रहती हैं उनमें हो सकता है कि जैसे कि होता है ना कि एक बहुत अच्छी क्वालिटी, एक होता है लेस, लेस अच्छी क्वालिटी। तो हमारा हो सकता है कि केवल generic drugs में केवल एक्सेप्टेबल एक्सीपिएंट ले लिए जाएं, उनकी क्वालिटी थोड़ा कम अच्छी हो। ऐसा नहीं कि वो आपके लिए नुकसानदायक होंगे या फिर कोई नुकसान करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है, लेकिन डिपेंड करता है क्वालिटी पे। तो जो हमारी brand name drugs होती हैं उनमें बहुत ही अच्छे क्वालिटी के क्या होते हैं, एक्सिपिएंट यूज किए जाते हैं। तो वो क्या होता है, ये एक, ये भी एक फैक्टर फर्स्ट आगे जाके फंसता है इसके प्राइस को बढ़ाने का। वहीं दूसरी तरफ generic drugs का इसी की वजह से थोड़ा क्या होता है, हमारा प्राइस क्या होता है, कम होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट हमारा फीचर है अवेलेबिलिटी, ठीक है ना। तो मैंने इसमें जेनरिक में लिखा है after expiration of patents and exclusivities, ठीक है ना। ये कब कब अवेलेबल होती है हमारी generic drugs, हमारी generic drugs कब अवेलेबल होती है, मैंने लिखा है after expiration of the patent, मतलब कि किसी भी brand name drug का जब पेटेंट एक्सपायर हो जाता है तो वो किस फॉर्म में हमारे लिए अवेलेबल हो जाती है, जेनरिक नेम ड्रग्स में, ठीक है ना। ये क्लियर हुआ। उसके बाद इसमें अवेलेबिलिटी में मैंने brand name में ड्रग्स में लिखा है from product launch after providing the safety and effectiveness, मतलब कि brand name जो ड्रग्स होती हैं उसका डिस्कवरी हुआ, डेवलपमेंट हुआ, अब जैसे ही वो लॉन्च होगी तैसे brand name से वो आपके मार्केट में आने लगेगी, बिकने लगेगी। तो ये था बेसिक डिफरेंस। इसके बाद हम एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम समझें generic drugs में और brand name drugs में, तो मैंने बताया था आपको कि जो हमारी generic drugs आएंगी, एक पार्टिकुलर जो उसका एपीआई है, जैसे साल्ट है जो भी है, तो उसी के नाम से वो बिकेगी। आप जैसे देखते हो कि generic drugs के ऊपर अगर उनके कभी पत्ते पे ऊपर आप देखेंगे तो उसमें लिखा रहेगा सिफिक्सिम एंड ओफ्लॉक्सासिन, ऐसे ही उसका कोई brand name एक पार्टिकुलर वो नहीं लिखा रहेगा। लेकिन वहीं दूसरी तरफ क्या होता है, हमारी जो brand name drugs हैं उनमें क्या होता है, साल्ट नेम तो अलग लिखा रहता है, लेकिन उनका एक पार्टिकुलर यूनिक नेम होता है। जैसे मैंने आपको ऊपर बताया था ना कि चाय पत्ती है अगर जैसे, तो अगर उसका कोई brand name में हम देखें तो उस पर लिखा रहेगा ताज और उसके बाद लिखा रहेगा चाय पत्ती, ठीक है ना। ऐसे ही brand name drugs में भी होता है, उसमें क्या होता है brand name, जैसे कि डिफरेंट डिफरेंट उसमें यहाँ पे brand name एग्जांपल मैंने लिखा है टाइलेनॉल, पैरा, नेपा, मैपॉप, नॉर्टेम्प, ये सब क्या हैं, ये एक यूनिक नेम है। इस नेम से कोई दूसरी कंपनी टाइने टाइलेनॉल का नहीं बना सकती है, ठीक है ना। तो ये था बेसिक डिफरेंस हमारा generic drugs में और brand name drugs में। आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आया होगा, क्लियर समझ में आया होगा कि क्या डिफरेंस होता है। Thank you for watching to this video. If you like to this video then share to this video to your friends, your classmates, your colleagues, and uh, if you want to more videos regarding the uh, pharmacy motivation and uh, updates in the pharmacy field, then kindly subscribe to my YouTube channel. Thank you, thank you again for watching to this video.